So guys, my name is Ashish and you are watching Wrestle Stroke. तो गाइस फाइनली हमें मालूम पड़ चुका है कि roman reigns का WWE के स्मैकडाउन में नेक्स्ट चैलेंजर कौन होने वाला है। और गाइस jeff hardy चाहते हैं कि रिटायरमेंट से पहले willow हार्डी वाला जो कैरेक्टर है वो वापस आए। और गाइस हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि इस साल के extreme rules 2021 में टाइटल चेंज होंगे या नहीं। और गाइस लास्ट में हम लोग ये भी डिस्कस कर लेंगे इंपैक्ट रेसलिंग के upcoming pay per view bound of glory 2021 के लिए इंपैक्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप का मैच भी ऑफिशियल तौर पे अनाउंस हो चुका है। तो गाइस इन सारी चीज़ों पे डिस्कस करने वाले हैं। चैनल पे पहली बार मीट करो तो सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन पे ऑल पे सेट जरूर कर दीजिएगा। चलिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपैक्ट रेसलिंग के बाउंड फॉर ग्लोरी 2021 से। तो गाइस जैसा कि अभी आप डेट को देख रहे हो, इंपैक्ट रेसलिंग ये अनाउंस करती है कि उनका नेक्स्ट PPV आप कह सकते हो कि हमें देखने को मिलने वाला है। और गाइस ऑफिशियल तौर पे अनाउंस हो चुका है कि जो वहाँ पे आप कह सकते हो कि इंपैक्ट के वर्ल्ड चैंपियन है क्रिश्चियन केज भिड़ने वाले हैं जॉश अलेक्जेंडर से। और गाइस ऑफिशियल तौर पर अनाउंस हो चुका है कि अक्टूबर में बाउंड फॉर ग्लोरी 2021 में इंपैक्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए Christian Cage versus Josh Alexander के बीच में हमें इंपैक्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलने वाला है। और गाइस नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो ये जुड़ी हुई है हमारे head of the table and current universal champion Roman Reigns से। तो गाइस जैसा कि आपको मालूम होगा कि roman reigns के अभी तो दो पेपर व्यू का जो चैलेंजर है वो हमें ऑफिशियल तौर पे कंफर्म होते नजर आ चुका है। और गाइस फर्स्ट है extreme rules 2021 के लिए Demon Finn Balor, upcoming Crown Jewel 2021 के लिए है बीस्ट इनकारनेट ब्रॉक लेसनर। और उसके बाद गाइस काफ़ी रूमर्स आ रहे हैं कि इस साल के सर्वाइवर सीरीज 2021 में बिगी वहां तक चैंपियन हो सकते हैं। और इस साल के सर्वाइवर सीरीज 2021 में WWE champion versus universal champion के बीच में हमें मैच देखने को मिल सकता है। यानी कि guys Big E versus Roman Reigns के बीच में इस साल के सर्वाइवर सीरीज 2021 में हमें मैच देखने को मिल सकता है। और गाइस वहीं पे आप कह सकते हो कि अगले साल की रेसलमेनिया 38 की roman reigns की बात की जाए तो गाइस सबसे ज़्यादा नाम चल रहा है और किसी का नहीं बल्कि guys the Brahma bull the Rock का, कि ऐसा हो सकता है कि रॉक रिटर्न आएंगे और रॉक roman reigns को चैलेंज करेंगे। तो गाइस अभी इन चार बड़े सुपरस्टार का नाम चल रहा है, जिसमें से दो नाम तो कंफर्म है और गाइस दो के रूमर्स चल रहे हैं जो कि roman reigns को फेस कर सकते हैं WWE के अपकमिंग पेपर व्यू में। और गाइस सेकंड लास्ट अपडेट की बात की जाए तो ये जुड़ी हुई है extreme rules 2021 के टाइटल चेंजेस से। तो गाइस जैसा कि आपको मालूम होगा कि WWE ने ऑफिशियल तौर पे तो एटलीस्ट अभी 6 मैचेस को अनाउंस कर दिया है, जिसमें से गाइस 4 मैचेस को जो बेट है वो निकल के आ चुकी है। और गाइस फर्स्ट मैच का जो आप कह सकते हो कि अनाउंस हुआ है Roman Reigns versus Demon Finn Balor के बीच में यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। तो गाइस रूमर्स या आप कह सकते हो रूमर्स नहीं बल्कि गाइस बेट ये आ रहा है कि इस मैच को roman reigns जीतने वाले हैं। और गाइस सेकंड मैच हमें स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए देखने को मिलने वाला है Bianca Belair versus Becky Lynch के बीच में। तो गाइस इस मैच की भी बेटिंग ऑड्स रिलीज हुई है और गाइस बेट हमें ये बताती है कि इस मैच को बेकी लिंच जीतने वाली हैं और वो रिटेन कर लेंगे अपना स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप को। और गाइस थर्ड मैच की भी बेट निकल के आ चुकी है और ये मैच हमें रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए देखने को मिलने वाला है। तो गाइस करेंट में अभी फेवरेट है हमारे करेंट के Raw women's champion Charlotte Flair, यानी कि गाइस 3 मैचेस है, तीनों मैचेस में टाइटल चेंजेस होने के कोई भी चांसेस नहीं है। और गाइस लास्ट मैचेस के भी बेट निकल के आ गई है और गाइस ये मैच हमें यूएस चैंपियनशिप के लिए देखने को मिलने वाला है। तो गाइस यहाँ पे भी डेमियन प्रीस्ट काफ़ी आगे है और डेमियन प्रीस्ट अपना यूएस चैंपियनशिप को रिटेन कर सकते हैं इस साल के एक्सट्रीम रूल्स 2021 में। तो गाइस अभी लेटेस्ट के बेटिंग और समय यही बता रही है कि इस साल के एक्सट्रीम रूल्स 2021 में कोई भी टाइटल चेंजेस नहीं होने वाले हैं। और गाइस लास्ट अपडेट की बात की जाए तो ये जुड़ी हुई है इम्पैक्ट रेसलिंग के कैरेक्टर willow jeff hardy से। तो गाइस जैसा कि आपको मालूम होगा कि इम्पैक्ट रेसलिंग में हमें willow jeff hardy का कैरेक्टर देखने को मिलता था, जस्ट लाइक कि हमें फींड का कैरेक्टर WWE में देखने को मिलता है। तो गाइस अभी रिसेंट के पॉडकास्ट में jeff hardy ये रिवील करते हैं, वो चाहते हैं कि रिटायरमेंट से पहले एक बार WWE में आप कह सकते हो कि डेब्यू हो या रिटर्न हो willow jeff hardy का। तो वो चाहते हैं कि willow jeff hardy वाला जो कैरेक्टर है वो WWE में वापस आए। तो हो सकता है गाइस कि jeff hardy का अगर आप कह सकते हो कि ये होप है या वांट है, तो हो सकता है गाइस कि ये वाला जो कैरेक्टर है हमें WWE में देखने को मिल सकता है। और गाइस ये वाला जो कैरेक्टर है वो काफ़ी अच्छा कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है jeff hardy का। तो देखते हैं गाइस इन नियर फ्यूचर ये कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है या नहीं jeff hardy का। लेकिन गाइस रिसेंट के आप कह सकते हो कि इंटरव्यू में jeff hardy अपना कुछ यही इच्छा बताते हैं willow jeff hardy के बारे में। तो गाइस इसके बारे में आपको क्या कहना है आप मुझे जाके बता सकते हो। तो guys finally bye bye friends.